नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं मिथुन लग्न की और अक्टूबर महीने के राशिफल की। सबसे पहले शुरुआत करते हैं ग्रह गोचर से। सूर्य 18 अक्टूबर को तुला राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। बुध 1 अक्टूबर को कन्या राशि में प्रवेश करेंगे और 19 अक्टूबर को तुला राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल 3 अक्टूबर को तुला राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। शुक्र 2 अक्टूबर को सिंह राशि में प्रवेश करेंगे और मुख्य रूप से बहुत सारे ट्रांजिट हैं यहाँ पर। सबसे पहले शुरुआत करते हैं आपके लग्न से। मिथुन लग्न और लग्न का स्वामी है बुध और लग्नेश बनकर वो चतुर्थ भाव में सूर्य के साथ है। बुधादित्य योग है तो कोई भी बड़े डिसीजंस हैं तो शुरू के 18 दिन का समय मैं कहती हूँ बहुत अच्छा है। अगर बड़े डिसीजंस लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। कोई नए कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यानी कि एक तरह से कहा जाए कि अगर कोई भी प्रकार का इनिशिएटिव लेना है, यानी कि आप कहीं पर अप्रोच करना चाहते हैं या कोई आपका कार्य अटका हुआ है, तो वो डेफिनेटली ग्रहों के हिसाब से देखा जाए, लग्नेश की परिस्थिति के हिसाब से देखा जाए, वैसे तो पूरा ही महीना एक तरह से बहुत फेवरेबल रिजल्ट्स लेकर है। उसके बाद भी बुध का भ्रमण जो आपके पंचम भाव में केतु के साथ है और वहाँ पर भी एक स्ट्रॉन्ग अवस्था है, मगर अगर कोई बड़े कार्य की शुरुआत है तो कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा आपका ये पूरे ही महीने। अब बात करते हैं द्वितीय भाव की। द्वितीय स्थान जो है वहाँ पर चंद्रमा आपका द्वितीय स्थान का स्वामी है, तो घर परिवार के अंदर कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ों में विचार मतभेद डेफिनेटली रहेगा, मगर मुझे लगता है ये महीना काफ़ी अच्छी तरीके से आप चीज़ों को हैंडल कर पाएंगे। सेविंग्स में बढ़ोतरी है, आपके इन्वेस्टमेंट्स बहुत सही होंगे और मुझे लगता है कि फैमिली मैटर को आप बहुत लाइटली लीजिएगा तो आपके प्रोफेशनल करियर में आपको बहुत अच्छी ऊंचाइयां प्राप्त होगी। तृतीय भाव की बात करते हैं। तृतीय भाव का स्वामी सूर्य बनकर पहले तो आपके चतुर्थ भाव में, उसके बाद आपके पंचम भाव में। शुक्र यहाँ पर स्थित है जो आपका ट्वेल्थ लॉर्ड होकर है। ट्रैवलिंग से बहुत अच्छा फायदा, मुझे लगता है फॉरेन ट्रैवल से आपको काफ़ी फायदा होगा। फॉरेन लैंड से कनेक्टेड कोई भी कार्य कर रहे हैं उसमें काफ़ी अच्छी सफलता है। आप कोई भी इनिशिएटिव लेना चाहते हैं, कोई भी स्थान परिवर्तन करना चाहते हैं तो ये महीना मुझे लगता है बहुत फेवरेबल है। कोई भी प्रकार के कार्य जो आप बहुत समय से सोच रहे हैं कि करें ना करें, इस प्रकार की परिस्थिति है तो इस महीने आगे बढ़ा जा सकता है। भाई बहनों के साथ मिलकर कोई कार्य कर रहे हैं तो मुझे लगता है इस महीने उसमें भी काफ़ी अच्छी सफलता के योग हैं। जो भी एक तरह से वाणी आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट लेकर है, यहाँ पर जो भी काम करेंगे कम्युनिकेशन काफ़ी स्ट्रांग रहेगा।
शुक्र की अवस्था को देखते हुए मुझे लगता है कि डिज़ाइनिंग क्षेत्र और खाने पीने के व्यापार को जो भी लोग लीड कर रहे हैं उनको काफ़ी अच्छी सफलता है। आईटी क्षेत्र वालों के लिए भी बहुत अच्छी सफलता के योग है। परिवर्तन स्वीकार किया जा सकता है, कहीं पर भी घबराने की परिस्थिति नहीं है। मुझे लगता है एक फेवरेबल रिजल्ट आपको प्राप्त होंगे। चतुर्थ भाव की बात करते हैं। चतुर्थ भाव में सूर्य बुध का बुधादित्य योग है और यहाँ प्रॉपर्टी लेने के लिए मुझे लगता है ये महीना बहुत अच्छा है। नया घर लेना चाहते हैं, कोई कार खरीदना चाहते हैं या कोई भी कार्य जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड है और अटका हुआ है तो ये महीना आपका वो कार्य संपन्न करेगा। उसके लिए शुरू के जो 18 दिन का समय है बहुत अच्छा है, कोई भी नए कार्य के लिए, कोई भी कार्य अटका हुआ है उसके लिए तो वहाँ पर आप आगे बढ़ सकते हैं, कहीं पर भी डरने की ज़रूरत नहीं है। मुझे लगता है एक बहुत फेवरेबल रिजल्ट आपको प्राप्त होंगे। माता के साथ अगर कोई भी संबंधों में क्लैश है तो वहाँ पर भी पहले से सुधार होगा, माता के स्वास्थ्य के अंदर भी सुधार होगा। शुरू के 18 दिन का समय जो है डेफिनेटली जो भी हार्ट पेशेंट है उनको थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है, बाकी बहुत ज़्यादा घबराने की परिस्थिति नहीं है। पंचम भाव की बात करते हैं तो पंचमेश शुक्र बनकर तृतीय स्थान में है, तो अगर कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं, जॉब आप स्टूडेंट हैं और स्टूडेंट कोई नए कोर्स की तरफ एंटर होना चाहते हैं, उसके लिए कोई स्थान परिवर्तन है तो वो एक्सेप्ट किया जा सकता है। मेडिसिन क्षेत्र वालों के लिए बहुत अच्छा, डिफेंस के अंदर जाना चाहते हैं तो बहुत अच्छा। ये महीना मुझे लगता है स्टूडेंट्स के लिए बहुत बहुत फेवरेबल है। और कोई भी बदलाव अगर स्टूडेंट के जीवन में आता है वो आपके लिए फेवरेबल रिजल्ट लेकर आएगा। शेयर मार्केट के अंदर भी मुझे लगता है एक बहुत अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। शुरू के 18 दिन का समय बहुत फेवरेबल है। उसके बाद थोड़ा सा मुझे लगता है सूर्य की नीचस्थ अवस्था के कारण कैलकुलेटिव होकर चलिएगा। यहाँ पर चाइल्ड बर्थ की बात की जाए तो स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि सूर्य बहुत नीचस्थ अवस्था में आएंगे और मंगल भी आएंगे, तो जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उनको अपने स्वास्थ्य का डबल ध्यान रखना पड़ेगा। मुझे लगता है कि यहाँ ट्रैवलिंग बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए। और बच्चों के जीवन में डेफिनेटली उनके करियर के अंदर जंप मिलेगा। अगर आप मिथुन लग्न के हैं तो आपके बच्चों के जीवन में करियर ओरिएंटेड कुछ डिसीजंस आएंगे और कहीं पर भी आ, विवाद की परिस्थिति हो तो उनको इंडिपेंडेंटली डिसीजन लेने दीजिएगा, तो वहाँ पर उनको काफ़ी अच्छी सफलता प्राप्त होगी। यहाँ स्टूडेंट्स और स्टडीज़ से कनेक्टेड हर डिसीजन में आपको स्टूडेंट लाइफ में काफ़ी अच्छी ऊंचाइयाँ प्राप्त होगी।
अब बात करते हैं आपके सिक्स्थ हाउस की। तो सिक्स्थ हाउस का स्वामी है मंगल, और मंगल की अवस्था को देखते हुए मंगल आपके पंचम भाव में है, तो यहाँ पर कोई भी प्रकार के शत्रु आप पर हावी नहीं हो पाएंगे। यहाँ ये ज़रूर है कि जब लोन की बात की जाए, प्रॉपर्टी से कनेक्टेड कोई भी लोन लेना चाहते हैं, स्टूडेंट लोन लेना चाहते हैं, मुझे लगता है कि जो भी स्टूडेंट्स बाहर जाने के लिए अगर कोई लोन की प्राप्ति करना चाहते हैं तो ये महीना बहुत फेवरेबल है उन कार्य के लिए। और ये चीज़ ज़रूर कहूँगी कि स्वास्थ्य की बात की जाए तो ये महीना आ, एक तरह से कहा जाए कि ब्लड प्रेशर से कनेक्टेड डेफिनेटली जिसको प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए है, स्किन रिलेटेड इश्यूज हैं तो वहाँ पर भी ध्यान रखने की ज़रूरत है। शुरू के 18 दिन हार्ट से कनेक्टेड कोई भी इश्यूज है तो वहाँ ध्यान रखने की ज़रूरत है, मगर बहुत ज़्यादा घबराने की या बहुत ज़्यादा कोई सीरियस नोट पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात की जाए सप्तम भाव की, तो सप्तमेश गुरु बनकर आपके लाभ स्थान में वक्र अवस्था में है। यहाँ पर रिलेशनशिप की बात की जाए तो पति पत्नी के संबंधों में डेफिनेटली आपको इस महीने थोड़ा सा शांति बना के रखनी पड़ेगी। यानी कि ये एक ऐसी परिस्थिति है कि गुरु वक्र अवस्था में है, तो यहाँ पर कभी ना कभी आ, एक तरह से मिसकम्युनिकेशन हो जाते हैं, अंडरस्टैंडिंग इश्यूज होते हैं, और कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में आपको इंतज़ार करना पड़ता है, वेटिंग में रखा जाता है। और ऑलरेडी जो मैरिड लोग हैं वहाँ पर एक तरह से आ, मुझे लगता है कि रिजॉल्व होगी चीज़ें। जो ऑलरेडी शादीशुदा है वहाँ पर चीज़ों में क्लैरिटी आएगी, धीरे धीरे आप मैटर को सॉल्व कर पाएंगे, मगर पेशेंस रखना पड़ेगा। यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर है कि पार्टनरशिप बिजनेस को मुझे लगता है कि अभी अवॉइड करना चाहिए इस महीने। इस प्रकार के डिसीज़न के लिए, पार्टनरशिप के लिए तो मुझे लगता है कि अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा रहेगा, अच्छा रहेगा। और एक तरह से इंडिपेंडेंटली कोई कार्य करते हैं तो वो कर सकते हैं, वहाँ आपको डेफिनेटली सफलता मिलेगी, अपॉर्चुनिटीज़ प्राप्त होगी। अब बात करते हैं आपके अष्टम भाव की। अष्टमेश शनि बनकर आपके नवम भाव में वक्र अवस्था में है। शनि और शुक्र का दृष्टि संबंध है, तो ये मुझे लगता है कि अगर लॉ फील्ड के अंदर आप रिसर्च कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है। IT क्षेत्र के अंदर रिसर्च कर रहे हैं या कोई भी प्रकार के आर्किटेक्चरल वर्क के अंदर हैं तो वहाँ पर आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। हिडन नॉलेज आपका काफ़ी बढ़ेगा, आपका मंत्र साधना में इंटरेस्ट डेफिनेटली बढ़ेगा। नवम भाव की बात करते हैं, नवम भाव में शनि वक्र अवस्था में है और शुक्र की दृष्टि संबंध की वजह से मुझे लगता है कि ये शुक्र शनि का जो दृष्टि संबंध है ये आ, कोई भी प्रकार की मास्टर्स के कोर्स के लिए और स्पेशली रिसर्च ओरिएंटेड कोई भी कोर्स है, मेडिसिन का रिसर्च कहो, डिज़ाइनिंग के अंदर जाना चाहते हैं या कोई भी फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स करना चाहते हैं, मास्टर्स लेवल का कोई भी आईटी क्षेत्र के अंदर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो मुझे लगता है डिफेंस के लिए भी बहुत अच्छा है। मगर यहाँ पर जो भी इस प्रकार के कोर्स के लिए अगर लोन लेना चाहते हैं तो ये महीना उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ भाग्य का सपोर्ट आपको बहुत अच्छे रूप में प्राप्त होगा। टेंथ हाउस की बात करते हैं, टेंथ लॉर्ड इलेवेंथ हाउस के अंदर है और वक्र अवस्था में है। यहाँ पर डेफिनेटली आप करियर के अंदर आपको काफ़ी अच्छी ऊंचाइयाँ प्राप्त होगी। साथ साथ में एक तरह से कहा जाए कि मुझे लगता है कि कोई भी प्रकार का परिवर्तन भी है उसे स्वीकार करिएगा, वहाँ पर आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा और बहुत अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। सुपीरियर्स के साथ, पेशेंट्स के साथ आपको अप्रोच करना पड़ेगा, मगर डेफिनेटली वहाँ से भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। अपॉर्चुनिटीज़ मुझे लगता है ये महीना आपके लिए बहुत सारी क्रिएट कर रहा है। जो भी कंसल्टिंग रिलेटेड कार्य करते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी सफलता के योग हैं। अब बात करते हैं इलेवेंथ हाउस की। इलेवेंथ लॉर्ड जो है वो मंगल बनकर आपके पंचम भाव में है केतु के साथ। यहाँ पर डेफिनेटली गुरु और मंगल का दृष्टि संबंध बन रहा है और ये मेडिसिन क्षेत्र वालों के लिए बहुत बहुत अच्छा है। जो भी लोग मेडिसिन के अंदर आगे बढ़ना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। साथ साथ में जो भी लोग लॉ या जज के एग्ज़ाम्स दे रहे हैं या वकील वकालत से कनेक्टेड कोई भी काम कर रहे हैं, एलएलबी कर रहे हैं या कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उनके कार्य में बहुत बढ़ोतरी है। यहाँ पर डेफिनेटली सर्कल बहुत बढ़ेगा, आपके कम्युनिकेशन लोगों के साथ काफ़ी स्ट्रांग होंगे और मुझे लगता है अपॉर्चुनिटीज़ से भरा हुआ महीना है, इसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करना चाहिए। कोई भी नई प्रॉपर्टी खरीदने के लिए भी ये महीना बहुत अच्छा है। जो भी पैसे होंगे शुभ कार्य के अंदर आप लगाइए, उसमें काफ़ी सफलता मिलेगी आपको। डेफिनेटली प्लान करके चलिए। ट्वेल्थ हाउस की बात करते हैं तो ट्वेल्थ हाउस पे भी आ, मंगल की दृष्टि डेफिनेटली है। ट्वेल्थ लॉर्ड की परिस्थिति जो है वो शुक्र बनकर तृतीय भाव में है, तो ट्रैवलिंग से बहुत अच्छा लाभ है। जो भी लोग लीगल मैटर में फंसे हुए हैं तो वहाँ पर बहुत रिलीफ है आपके लिए। और मुझे लगता है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट से कनेक्टेड बहुत अच्छे लाभ हैं। ट्रैवलिंग बहुत अच्छा है। मल्टीनेशनल कंपनीज में जॉब करना चाहते हैं तो ये महीना उससे कनेक्टेड आपको सफलता के बहुत अच्छे योग बनेंगे। तो आई थिंक इस महीने का बेटरमेंट की तरफ यूज़ कीजिए। जो भी परिस्थिति है मैंने आपके सामने रख दी है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।